नमस्कार दोस्तों के ट्वेंटी क्रीम एक एंटी फंदल दवा है। इन्फेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। इसके अलावा सिर की त्वचा में डैंडरफ होने पर और सेबोरिक दर्मेटाइटिस होने पर भी के ट्वेंटी क्रीम का उप्योग किया जाता है। सेबोरिक दर्मेटाइटिस डैंडरफ का ही एक गंभी रूप है। सेबोरिक दर्मेटाइटिस होने पर तवचा से सफेद रंग की सूखी पपड़ी बहुत ज्यादा गंभी रूप से गिरने लगती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में के ट्वेंटी क्रीम की वज़़से कोई साइड इफेक्स नहीं होत जैसे त्वचा में जलन होना, त्वचा में खुजली होना और त्वचा में रैडनेस होना आदी साइड इफेक्स के ट्वेंटी क्रीम की वज़़से हो सकते हैं। अगर आपको के ट्वेंटी क्रीम को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज खुजली, जलन, त्वचा पर सूजन, तवचा पर रेडनेस, तवचा पर रैशेस या तवचा पर सुई चुबने जैसी समवेधना ज्यादा होती है या ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए क्योंकि ये लक्षन K20 क्रीम की वज़र से एलर्जी होने पर हो सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे की K20 क्रीम को कैसे लगाना रेक्मेंडेर होता है K20 क्रीम को लगाने से पहले आपको अपने हाथों और प्रभावित एरिया को अच्छी तरह से पानी से धो लेना चाहिए और हाथों वप्रभावित एरिया को अच्छी तरह सुखाने के बाद के 20 क्रीम की एक पतली लेयर प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हलके हाथ से फैला कर लगानी चाहिए और के 20 क्रीम को ज्यादा रगड कर नहीं लगाना चाहिए। के 20 क्रीम की दोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। के 20 क्रीम को आख, नाक, मुह और वजाइना के अंदर लगाना रेक्मेंडेड नहीं होता है। पैरों में फंगल इंफेक्शन होने पर उनी या सिंथेटिक सामगरी से बनी जैसे नाइलोन की जुराबों को न पहने। और कॉटन से बनी जुराबों को पहने। इसके अलावा सैंडल या अच्छे हवादार जूते पहने। वैसे के 20 क्रीम प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को के 20 क्रीम को लगाने की सला दे सकते हैं। क्या जरुर्ण टॉंड़ियोग महिलाओं को रही हैं। यह इस नहीं कोई छीरा जरुर्ण